Hello to all my divine soul family. कल जो ड्रीम के ऊपर हमने वीडियो दिया था, उसमें काफ़ी सिस्टर्स ने आज अपने ड्रीम्स शेयर किए हैं। तो मैं डिकोड ऑलमोस्ट कर पाई हूँ बहुत सारे। तो कल परसों में मैं दूसरा वीडियो बना दूँगी, मंडे तक अपलोड कर दूँगी आपके आंसर्स। और भी जिनको भी ये ड्रीम्स और कुछ भी दिखे तो अवश्य कमेंट पे आके लिखिए, बहुत अच्छा लगता है डिकोड करना। तो और बहुत सारे मैसेजेस भी मिलते हैं, आप सब तक फॉरवर्ड कर सके, ताकि आगे चल के जो भी इस जर्नी में हो उन सबको बहुत फ़ायदे मिल सके। ओके, आज का जो सब्जेक्ट है ये है, बहुत सवाल आते हैं kaise pata chale ke hum twinflamejourney में हैं। ये हमारे तो कोई ट्विन है ही नहीं, अभी तक मिले नहीं, तो इसका क्या मतलब है कि हम twinflamejourney में हैं? Kaise pata chale twinflamejourney में है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। एक्चुअली देखिए, मम्मी हमेशा एक स्टोरी सुनाती थी। एक लड़की थी, नई नई शादी हुई थी, तो उसको न्यू बेबी बॉर्न होने वाले थे। तो वो रात को बोलती, माँ मैं तो सो रही हूँ, जब मेरे बेबी बॉर्न होंगे ना उस वक्त मुझे जगा देना। तो उसकी माँ ने रिप्लाई किया था कि बेटा हमें आपको जगाने की ज़रूरत नहीं होगी, आप घर के हर सदस्य को और पड़ोसियों को आप खुद जगा दोगे। तो यही हुई बात कि kaise pata chale twinflamejourney में है। जब twinflamejourney awakening start होती है, actually dark night of the soul में ही हमें पता चल जाता है कि कुछ तो बहुत गलत भयानक हो रहा है हमारे साथ, एंड उसके बाद अवेकनिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। अवेकनिंग प्रोसेस में भी dark night of the soul बहुत बड़ी भूमिका निभाती है, समझाने के लिए, समझने के लिए। तो जो ये जर्नी पर है, ऑलमोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा जो अवेकनिंग था 2020 में हो चुके हैं, न्यू अवेकनिंग होते जा रहे हैं, हर साल के प्रोसेस है। क्या होता है ना, बचपन से जो डिवाइन फेमिनाइन या डिवाइन मैस्कुलाइन्स के लाइफ होते हैं बहुत ही एडवेंचरस टाइप के होते हैं, स्मूथ नहीं होते, बहुत प्रॉब्लम से ही गुजरना पड़ता है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। ऑलरेडी वो ऐसे ही फैमिलीज़ में होंगे जहाँ पे अ, प्यार तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, या प्यार भी मिले तो एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा होंगे डिवाइन मैस्कुलाइन के ऊपर और फेमिनाइन के ऊपर, रूल्स बहुत ज़्यादा करेंगे, उनके ऊपर एक अलग ही नज़र से, अ, यू नो, अ, बाकी सदस्यों के साथ अच्छा व्यवहार होगा और उनके साथ थोड़ा बुरा बर्ताव किया जा सकता है। बचपन से ही वो बहुत, अ, अकेलापन महसूस करते हैं, जैसे कोई सब कोई रहते हुए भी कोई नहीं है अपना, ये फीलिंग उनको बिगिनिंग से होने लगते हैं। जैसे ही वो बड़े होते हैं, बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनके ऊपर आ जाती हैं। उनको फैमिली के बाकी लोगों को संभालना, एजुकेशन के लिए हो, उनके लाइफस्टाइल अच्छा करने के लिए हो, उनको मतलब रोटी रोजी करके देने के लिए हो, ये सब उनको करना पड़ता है। दोनों को ही, डिवाइन फेमिनाइन या डिवाइन मैस्कुलाइन, दोनों ही अपने अपने क्षेत्र में काम करते जाते हैं। बाखूबी से उनको जो निभाना होता है वो निभाते जाते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाते हैं, जो बोझ उनके ऊपर होता है वो उठाते हैं, ठीक है। आगे वो अपने जो भी काम करने जा रहे हो वो काम में बहुत मुश्किल होता है, स्ट्रगल बहुत ज़्यादा रहता है। मतलब बाकी लोगों को थोड़ा बहुत मेहनत करके बहुत कुछ हासिल हो जाएगा, लेकिन जो इस जर्नी पर है उनके लिए तो मतलब सौ परसेंट दे के भी टेन परसेंट रिजल्ट नहीं मिलता है। ऐसा होता है। रिलेशनशिप में किसी से भी रिलेशन बने तो दर्द, तकलीफ़, इनका सामना तो करना ही है, क्योंकि सामने वाले जो भी है बस ट्रिगर ही करने आते हैं, कार्मिक्स ही होते हैं ऑलमोस्ट, ट्रिगर करने आते हैं। और अगर डी एम डी एफ भी मिल जाते हैं और उन्हें इस जर्नी के बारे में पता भी नहीं होता, तो एक दूसरे के साथ लड़ेंगे, झगड़ेंगे, प्यार भी होता है लेकिन कार्मिक की तरह ही ट्रिगर्स होते हैं, व्यवहार होते हैं, दोनों एक दूसरे को ट्रिगर भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें तो है। तो रिलेशनशिप कोई टिकता नहीं है, मतलब रिलेशनशिप आएंगे जाएंगे तो बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं कि लाइफ में हमारे साथ ही क्यों, आखिर हमारे साथ ही क्यों। तो ये सवाल होते हैं। बहुत सारे चीज़ें फाइनेंशियल, इवन फाइनेंशियल लाइफ भी बहुत अच्छे नहीं होते हैं, बहुत मेहनत करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन हाँ, एक ब्लेसिंग्स उनके साथ हमेशा होता है कि उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दिया जाता है यूनिवर्स की तरफ से, जो उनके रिक्वायरमेंट है ना वो फुलफिल किया जाता है, उसे सपोर्ट किया जाता है। और ये चीज़ हमें तब पता नहीं चलता है जब तक हमारी अवेकनिंग ना हुई हो। हमें लगता है ठीक है, जितना होना था, जितना सपोर्ट आना था नहीं आया, लेकिन ये सपोर्ट एक बैकग्राउंड से उनके ऊपर ब्लेसिंग्स रहते हैं। मतलब चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो उनके काम हो, मतलब वो भूखे नहीं रहेंगे, उनके कपड़े के और ये सारे चीज़ों की कमी नहीं होंगी लाइफ में, लेकिन वो सेटिस्फाइड भी नहीं रहेंगे, मतलब जो चाहिए वो नहीं मिलता है, जो काम करेंगे सक्सेस ऑलमोस्ट नहीं मिलेगा। तो ये सारे सिचुएशंस उसके लाइफ में होते हैं, बहुत फ्रस्ट्रेशन होते हैं, बहुत परेशानी होते हैं, अच्छे दोस्त नहीं होते हैं, गिने चुने दो चार ही होंगे, लेकिन ज़्यादा सर्कल में वो जाते हैं तो लोग उनके बारे में बुराइयाँ करना चालू कर देते हैं। स्पॉटलाइट होते हैं ये लोग, जहाँ जाते हैं बहुत पॉजिटिव होते हैं तो सबको अट्रैक्ट तो ज़रूर करते हैं, लेकिन उनमें ही कुछ लोग ऐसे होते हैं क्रिटिसाइज़ करने वाले, बुराइयाँ करने वाले, तो उसे वो चीज़ भी उन सबको समझ में आते हैं, फिर वो धीरे धीरे ना कट भी करते हैं ऐसे लोगों से। तो ये सारे एक प्रोसेस चलते चलते उन्हें एक दिन लगता है भयानक झटका, और जैसे वो झटका लगे उन्हें समझ में आ जाए कि हम कुछ और ही सिचुएशन में हैं, सबसे कुछ अलग ही परिस्थिति बनी हुई है हमारे जीवन में, हम पता नहीं किस लिए आए हैं, मैं कौन हूँ, मैं क्यों आई हूँ, मैं क्यों आया हूँ, मेरा क्या मकसद है, ये सारे सवाल उनके अंदर आने लगते हैं, बेचैन होने लगते हैं, घेरने लगते हैं। तब जाके उन्हें पता चलता है अल्टीमेटली वो Twin journey में है या वो स्टार शीट्स है। दूसरे सवाल होते हैं कि हम अपने ट्विन से मिले ही नहीं तो kaise pata chale ke कौन है मेरा ट्विन। देखिए, ट्विन से जब मिलाना होगा डिवाइन अवश्य मिला देंगे, कहीं से भी आ सकते हैं, या तो आपके बचपन में बचपन के फ्रेंड हो सकता है, स्कूल में मिले होंगे, आपको पता ही नहीं कि वो आपका ट्विन है, तो ऑल ऑफ सडन मुलाकात हो सकते हैं, या तो वो आपके पति बन के आ सकते हैं, डायरेक्ट शादी हो जाएगी, ठीक है, या तो वो ऑनलाइन मिल सकते हैं, कैसे भी मिल सकते हैं। जिनके साथ नहीं मिले, जर्नी मिल गए, ये सारे सिचुएशंस उनके साथ होते हैं, तो वो जर्नी पर तो है, लेकिन अगर अपने ट्विन से नहीं मिले तो वो अवश्य मिलेंगे। तो डिवाइन उनको पहले से ही तैयार कर रहे हैं कि आप अपने ट्विन से मिलने से पहले तैयार हो जाओ, क्योंकि हो सकता है आपके अपने ट्विन से शादी हो जाए, ठीक है। या तो अगर शादी के सिचुएशन ना भी हो, अगर आप ऑलरेडी मैरिड हो, फैमिली है, तो हो सकता है वो किसी दोस्त के रूप में आपके लाइफ में आए और वो फिर आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि एक अलग ही, एक अलग ही धारा से आप बहने लगोगे उनके साथ, ठीक है। तो तब तो आपको पता चल ही जाएगा कि अब तक के जितने भी रिलेशनशिप थे, इन सारे रिलेशनशिप से कुछ तो अलग है इसमें, तो आप तब समझ जाओगे। तो बाकी आपको जो नॉलेज मिलता है ये सब अगर आप लेके रखते हो तो बहुत अच्छा है। मेरे जीवन में क्या हुआ था, मुझे ट्विन है कि मुझे पता नहीं था कि मेरे भी कोई ट्विन फ्लेम है, लेकिन Twin flame journey होता है, ट्विन फ्लेम के रीडिंग्स होते हैं, ये सब मैं देखने लग गई थी। फॉल्स ट्विन आए थे तब मैं उनके लिए देखने लग गई थी, तो बाद में मुझे पता चला नहीं नहीं वो तो मेरा फॉल्स ट्विन था, वो चले गए, एंड उसके बाद मुझे मेरा रियल ट्विन कौन है पता चला। तो ये सारे डिवाइन द्वारा आपको मिलेगा तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है। जब समय आएगा आपको अवश्य पता चल जाएगा कि आप Twin journey में हो, स्टार शीट्स हो या स्पिरिचुअल जर्नी में हो। तो आपको अकॉर्डिंग टू दैट आपके ऊपर काम करना है। जैसे जैसे आप अपने ऊपर काम करोगे सारे ऑब्स्टिकल्स हटते जाएंगे, आपके लाइफ स्मूथ होते जाएंगे, आपके जो भी प्रॉब्लम्स थे फिनेंशियल, रिलेशनशिप, ठीक है, और फैमिली में जो भी टेंशन्स था वो सारे धीरे धीरे शॉर्ट आउट होते जाएंगे और आपकी लाइफ स्मूथ होती जाएगी और आप यूनिवर्सल लॉ को समझने लगोगे और अकॉर्डिंग टू दैट चलोगे और जर्नी भी आसान हो जाएगी और लाइफ भी। तो अगर इस जर्नी पर आप हो तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल ही जाएगा कि आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में हो, आप कुछ बड़ा उद्देश्य लेके जन्म लिए हो, आपका कुछ बड़ा पर्पस है लाइफ के, सोल मिशन है, ये सब आपको आगे करते जाना है। डिवाइन एंजल्स और मेंटर्स आपको गाइडेंस देते जाएंगे, आप अकॉर्डिंग टू दैट फॉलो करें और ब्यूटीफुल लाइफ जिए। Thank you so much, love you all, God bless you all.